हेलो, ये ग्रामर हमको दी हुई है और हमें Language फाइंड आउट करनी है, Grammartolanguage. ठीक है, ग्रामर हमारा फोर टपल होता है, N T P S, non terminals, terminals, production rule, start symbol. ठीक है, Language जनरेट करने के लिए हमें प्रोडक्शन रूल की नीड होती है, तो हम प्रोडक्शन रूल लिख लेते हैं। ये प्रोडक्शन रूल हमने लिख लिया। अब हम इससे Language जनरेट करेंगे। स्टार्ट करते हैं। हम वैसे ही स्टार्ट करेंगे जैसे हम डीएफए में स्टार्ट करते हैं। सबसे छोटी स्ट्रिंग फाइंड आउट करेंगे, देख लेते हैं इसमें सबसे छोटी स्ट्रिंग कौन बन रही है। ये देखिए, एम्प्टी, नल, एप्सिलॉन, इसको लिख लेते हैं। आप ये लिख सकते हैं या फिर ये लिख सकते हैं, ये दोनों चीज़ें सेम होती हैं। अब आगे बढ़ते हैं। सेकंड बताइए क्या आएगी, जीरो एस वन आएगी। क्या यहाँ जीरो एस वन लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। Language में हमें यहाँ पे हमेशा स्ट्रिंग लिखनी होती है, कभी भी हम यहाँ पे सेंटेंशियल फॉर्म नहीं लिख सकते हैं। सेंटेंशियल फॉर्म क्या होता है? एक स्ट्रिंग को जनरेट करने में स्टार्टिंग से लेके एंड तक जितने भी बीच में इंटरमीडिएट फॉर्म्स आते हैं वो सारे हमारे सेंटेंशियल फॉर्म्स होते हैं। ठीक है, जैसे जीरो एस वन, ये हमारा सेंटेंशियल फॉर्म है। अब देखिए इसमें हम एस को टर्मिनेट कर सकते हैं एप्सिलॉन रख के। एप्सिलॉन रख दीजिए, क्या आएगा, जीरो एप्सिलॉन रख देंगे, मतलब कुछ नहीं, तो क्या आ गया, जीरो वन, जीरो वन लिख देंगे। ये सेंटेंशियल फॉर्म था, पर ये हमारी स्ट्रिंग थी। आगे बढ़ते हैं, दूसरी ले लेते हैं, क्या आएगी, जीरो एस वन। अब एस को रिप्लेस कर सकते हैं जीरो एस वन से, तो जीरो एस वन, ये वाला जीरो रहेगा, ये वाला वन रहेगा, केवल एस की जगह जीरो एस वन लिखा। ठीक, अब इस एस को, ये दूसरी बना रहा, अब इस एस को एप्सिलॉन से रिप्लेस कर दीजिए। इस एस को एप्सिलॉन से रिप्लेस करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, zero zero one one, zero zero one one लिख दीजिए। ये भी सेंटेंशियल फॉर्म है। अब थर्ड पे आइए, मान लीजिए जीरो एस वन, ठीक है, अब एस को रिप्लेस करते हैं जीरो एस वन से, तो जीरो एस वन आ गया, ये जीरो, ये वाला, ये वन, ये वाला। फिर एस को रिप्लेस करेंगे जीरो एस वन से, देखिए एप्सिलॉन से पहले रिप्लेस कर चुके हैं यहाँ पे, तो हमारा जीरो जीरो वन वन आया था। अब जीरो एस वन से रिप्लेस करते हैं, जीरो एस वन से रिप्लेस कर दिया, ये आ गया। अब एस को फिर से एप्सिलॉन से रिप्लेस करेंगे तो zero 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 one one one. अब देखिए आपको कुछ पता चला होगा देख के, क्या पता चला कि जितने जीरो हैं उतने वन आएंगे, दो जीरो तो दो वन, तीन जीरो तो तीन वन, ऐसे ही एंड सो ऑन आते जाएंगे। मतलब अगर हम जनरलाइज फॉर्म में लिखें तो ये क्या होगा, जीरो की पावर एन, वन की power n, where n greater than equals to. अब सोचिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जीरो होगा या वन होगा, ये हमें ध्यान से देखना होता है। अब देखिए आप जीरो है, क्योंकि अगर जीरो जीरो रखेंगे तो एप्सिलॉन आएगा, तो यहाँ पे ये greater than equals to zero है, ये हमारी Language आ गई। Thank you.